इनके लबे रंगी की इचाबरें थी के जिसने आई वगेरे के अंदर रिंग्टोन लगाने थे के फोन आने पर रिंग्टोन की जगह पर ये नात वगेरा बचती है ये गुरान पाक की आयते बचती है तो इसका लगाना दुरूसत है या ना दुरूसत है लेकि शरी अतबार से अगर कोई शक्स अपने मुबाइल के अंदर रिंग्टोन ऐसी लगाता है जो नातिया कलाम हो या फिर ये के वो कुरानी आयत हो तो लगाना इसका जाइज तो है यानि शरीयत में कोई गुना इसको नहीं है लेकिन अदब के ये चीज़ खिलाफ है खिलाफ अदब है तो बे अदबी भी है तो इस सूरत में इसको नहीं लगाना चाहिए ना लगाना बहतर है और इसमें अलमा तो इसको मना करते हैं ना लगाना बहतर है लेकिन इसके अंदर एक असल वज़ा दरसल ये है कि ये एक तरीके से खबर देने वाली बात होती है जब कि ये चीजे जो हैं वो खबर देने के लिए नहीं बलकि अपने आखरत को सवारने के लिए और सवाब हासिल करने के लिए मसले नहीं है कि कुरान पाक कि कुरान पाक की आयत है अगर इसको जो सुना जाएगा पढ़ा जाएगा तो इसमें सवाब होता है लेकिन अब ये सिरफ एक information के तोर पर इस्तिमाल हो रही है कि कोई phone करता है तो एक दम कुरान की आयत बचती है तो यहां कुरान का सुनना भी मुराद नहीं होता बलके इसी तरह नाते मुस्तिफा है तो ये भी एक अजीम शान अबादत है नाते मुस्तिफा पढ़ना और ये अपनी मख़ुरत का जरीया भी है मगर ये कि अब नाते सिरफ इसलिए कि आपको वो information दे रही है कि अब फला का phone आया है जब वो बजएगी तो आपको एक information मिल जाएगा तो उसको जो इस्तिमाल किया जा रहा है इतनी अजमत वाली चीज़ को वो सिरफ आपको खबर देने के लिए इस्तिमाल किया जा रहा है तो ये जरूर पैद भी है कैसा नहीं करना चाहिए मुसलिमान का दिलिए गवारा भी नहीं होना चाहिए कि वो नातो की रिंग टॉन और आयतो की रिंग टॉन इस्तिना लगाए कि वो सिरफ इनको खबर दे घर के अंदर कुरान पाक मौजूद है उसको पढ़िए उसको पढ़िए उसमें अंदर सवाब इन्शालला मिलेगा बेख्याली के अंदर आयत बचती है तो सुनते हैं कोई इरादा नहीं होता कुरान सुनने का अवल तो नियत के ओपर दारुमदार होता है जब इरादा नहीं है और बेखबरी में धोके में सुन ली गई चाहे दरूद पाक की रिंग टॉनों चाहें कुरान मुकदस की उन् नहीं है बलके इमाम आजब अबू हनीफर रदिल्लाव तबारक बताला अनुगा वह वाक्य भी यात कीजिए कि जब हुदूर अले खौब में आकर फरमाया कि जिस शक्स ने दरूद पाक अगर पढ़ लिया मुझे तो क्या सजदा सहव को तुमने उसको हुकम दिया तो उ आत बजेगी नहीं बजेगा फोन रखा होता बेल बजी अचानक धोके में तो उसको यह सवाब समझ रहा है तो घलती है तो यह चीज़े को धोके में सुनने वाली इंफॉर्मेशन के लिए नहीं है बलके यह अजमत वाली चीज़ें से परेज करना चाहिए रिंटॉन वग करता है को लड़ ट्यून बजेगी यानि जो बंदा सुनेगा कॉल करेगा वो नात सुनेगा कुछ मेरी इसमें समझ में नहीं आ रहा भी फिर और यह कि जाईज की सूरत तो बिल्कुल नजर आ रही है कि अगर कोई वंदा कॉल करेगा तो सको कॉल और ट्यून के बदले में नात सुनाई देगी बेल बजने के बदले अगर इसमें कोई दूसरी खिलाफ एशरा कोई किरायत वगेरा नहीं है कोई और माना इशरा चीज नहीं है मौजूद तो फिर बजाहिर तो यह जाईज नजर आती है यानि बेद भी नजर नहीं आती फिर भी इसमें एक मरतबा उल्मास से कॉलर ट्यून के बारे में राप्ता करके मालूं कर लें कि जैसा भी हो आप मेरी सुनेगा हाँ इसमें एक नियत जैसे ये तो नजर आती है कि अगर कोई इनात सलाम जिसने लगा रखा है और इसलिए कि अगर कोई सुने तो उसको ये मालूम चल जाए कि मैं आला हदरत अजिम बरकत का चाहने वाला हूँ यह में सुननी हो तो अपने इमान को आकीदे को व सांता होता है इसमें इस जाहिए जाइस नजर आती जो फॉन करने वाले को सुनाने की बस्ति है भाकी एक रिंचटोन जो फुद वस्ती खार हो चैजा है मरं भी इस उसक्ते सो ब्चना चाहिए पत्थर बे असल आले पुरन बार बनाया